नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Dream11 Teams में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Peshawar Zalmi vs Karachi Kings के बीच होने वाले पाकिस्तान सुपर लीग के मैच नंबर 17 के बारे में, जो कि खेला जाएगा पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी के स्टेडियम के ऊपर। सबसे पहली बात, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लो यार, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर लो, बिल्कुल फ्री है। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, और साथ ही दोस्तों आप वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम पेशावर और कराची के दोनों के प्लेयर का कंपैरिजन भी करेंगे, पिछले हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देखेंगे और कौन से प्लेयर कब बैटिंग करने आ सकता है, कब बॉलिंग करने आ सकता है, वो चीज़ें भी देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। और हाँ यार, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन तो अभी दबा दो। देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये मैच खेला जाएगा पिंडी स्पोर्ट्स क्लब रावलपिंडी के ग्राउंड के ऊपर। और दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर ज़्यादा टी ट्वेंटी मैच अब तक खेले नहीं गए हैं, तो इस ग्राउंड की पिच का अंदाज़ा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप फाइनल Pitch Report के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। बाकी दोस्तों आप एक बैलेंस पिच मान के इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि हम बैलेंस पिच मान के ही वीडियो की स्टार्टिंग करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर बहुत ही कम मैच खेले गए तो पिच का अंदाजा लगाना मुश्किल। अब देखो दोस्तों, last year Pakistan Super League के अंदर पेशावर और कराची की टीम ने दो हेड टू हेड मैच खेले थे। पहला मैच पेशावर की टीम 9 रन से जीत गई थी। प्लेयर ऑफ द मैच थे शोएब मलिक, जिसके अंदर दोस्तों शोएब मलिक ने इक्यावन रन बनाए थे, एक विकेट लिया था, और बाबर आजम ने नब्बे रन बनाए थे। दूसरा मैच पेशावर पचपन रनों से जीत गई थी। उस मैच में दोस्तों यहाँ पे मोहम्मद हैरिस ने उनचास रन बनाए थे, शोएब मलिक ने इकतीस रन, बाबर आजम ने उनसठ रन, सलमान इरशाद को दो विकेट और वहाब रियाज को दो विकेट मिले थे। यानी दोस्तों लास्ट ईयर इन प्लेयरों ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया था और दोनों के दोनों मैच पेशावर की टीम जीती थी। वहीं दोस्तों इस साल पाकिस्तान सुपर लीग के अंदर इन दोनों टीमों के बीच एक मैच ऑलरेडी खेला जा चुका है। वो मैच दोस्तों पेशावर की टीम दो रन से जीत गई थी। उस मैच में दोस्तों टॉप स्कोरर थे टॉम कोलर कार्डमोर। उस मैच में दोस्तों पेशावर की तरफ से बाबर आजम ने अड़सठ रन बनाए थे, टॉम कोलर कार्डमोर ने बानवे रन बनाए थे, वहाब रियाज को दो विकेट, जेम्स निशम को दो विकेट और सलमान इरशाद को एक विकेट मिला था। वहीं दोस्तों उस मैच में कराची की तरफ से मैथ्यू वेड ने तेईस रन, शोएब मलिक ने बावन रन, इमाद वसीम अस्सी रन कोई विकेट नहीं, एंड्रयू टाई, इमरान ताहिर और बेन कटिंग को एक एक विकेट मिला था। लेकिन दोस्तों देखने वाली चीज़ क्या थी कि ये मैच काफ़ी हाई स्कोरिंग गया था। और दूसरी देखने वाली चीज़ क्या थी कि लास्ट के जो तीन हेड टू हेड मैच खेले गए हैं वो तीनों के तीनों मैच पेशावर की टीम ने जीते। लेकिन दोस्तों हालांकि दो मैच तो काफ़ी क्रूशियल लोग जीते, एक मैच क्लियरली जीता है, लेकिन जीते तीनों के तीनों मैच पेशावर की टीम ने। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी। बाकी आप इन प्लेयरों का रिकॉर्ड भी देख सकते हो। बाबर का तीनों मैचों के अंदर रिकॉर्ड अच्छा है, लास्ट मैच में टॉम कोलर कार्डमोर ने अच्छे रन बनाए थे, वहाब रियाज ने विकेट निकाले थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे शोएब मलिक का तीनों मैचों में अच्छा रिकॉर्ड है, इमाद वसीम भी काफ़ी क्रूशियल रह सकते हैं। तो ये आप इन प्लेयरों को रिकॉर्ड देख सकते हो।
बाकी दोस्तों पिच का फिर से बता दूं कि पिंडी स्पोर्ट्स क्लब के ऊपर ज़्यादा मैच नहीं खेलेंगे तो पिच का अंदाज़ा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं possible playing 11 of Peshawar Zalmi with batting order. देखो दोस्तों Peshawar Zalmi की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिख सकते हैं मोहम्मद हैरिस और बाबर आजम, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं सेम आयुब, यानी ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभाल सकते हैं टॉम कोलर कार्डमोर, भानुका राजपक्षा, रोवमैन पॉवेल और जेम्स निसम, और बॉलिंग की कमान संभालेंगे जेम्स निसम, वहाब रियाज, साद मसूद, सलमान इरशाद और अरशद इकबाल। और उसके बाद दोस्तों लास्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग रोवमैन पॉवेल ने भी की थी, यानी अभी के लिए तो ये छह बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक चेंज हो सकता है, उस्मान कादिर को मौका दिया जा सकता है अगर ये प्लेयर फिट होता है तो, क्योंकि दोस्तों लेग ब्रेक स्पिनर है, विकेट निकालता है, रिसेंट बीबीएल के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, इससे पहले एक दो मैच खेले थे उसके अंदर विकेट निकाले थे, तो इस प्लेयर को मौका दिया जा सकता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें इनकी तरफ से सेफ ऑप्शन, तो बाबर आजम सेफ दिख रहे हैं, टॉम कोलर कार्डमोर सेफ दिख रहे हैं, जेम्स निसम सेफ दिख रहे हैं, उसके बाद दोस्तों वहाब रियाज सेफ दिख रहे हैं, उसके बाद दोस्तों अरशद इकबाल भी आपके लिए सेफ रह सकते हैं। ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से थोड़ा जाएं तो देखो दोस्तों मोहम्मद हैरिस का फिफ्टी फिफ्टी चांस है, आएगा आते ही मारने की कोशिश करेगा, अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच हुई, अगर बैट पे बॉल अच्छे जाई तो रन स्कोर कर देगा, अदरवाइज आउट हो जाएगा। उसका दोस्तों सेम आयूब ने लास्ट वाले मैच के अंदर अच्छे रन स्कोर किए थे, तो इतना ट्रस्ट वर्दी तो नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर आप मौका दे सकते हो। उसका दोस्तों पोवेल ने लास्ट मैच में एक विकेट भी लिया था, तो ये प्लेयर भी जीएल का अच्छा ऑप्शन और पोवेल बैटिंग से भी कमाल कर सकता है। वहीं दोस्तों आप बता दूं कि सलमान इरशाद ने हेड टू हेड के अंदर काफी अच्छा रिकॉर्ड कैरी करता है ये। बाकी दोस्तों हाई चांस है कि आपको यही Playing 11 देखने को मिलेगी। अगर इस Playing 11 में कोई एक, दो या तीन प्लेयर का चेंज होता है तो वो चीज़ हम बाद में टेलीग्राम के ऊपर डिस्कस कर लेंगे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं possible playing 11 of Karachi Kings with batting order. देखो दोस्तों Karachi Kings की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे मैथ्यू वेड और उनके साथ शायद शर्जील खान ओपनिंग करने आए, क्योंकि दोस्तों जेम्स विंस है वो बांग्लादेश के खिलाफ ओडीआई टीम में सिलेक्टेड है, तो शायद जेम्स विंस ये मैच नहीं खेलेंगे। तो यहाँ पे दूसरा ओपनर कौन होगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। अभी के लिए हम शर्जील खान को मान के चल रहे हैं, अगर शर्जील खान ना आए उस केस में तैयब ताहिर को ओपनिंग करने भी भेज दिया जा सकता है, ये देखने वाली बात होगी। उसके बाद दोस्तों तीन नंबर पे तैयब ताहिर लास्ट मैच में आए थे, काफ़ी कमाल की पारी खेली थी। और तैयब ताहिर के बारे में दोस्तों जब से मैं कराची की वीडियो बना रहा हूँ तब से मैंने आपको हर वीडियो में कहा है अगर तैयब ताहिर खेले तो लेना है लेना है। आपने अगर पूरी वीडियो देखी होगी तो आपको याद भी होगा। लेकिन अभी के लिए ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद मिडल ऑर्डर की कमान संभाल सकते हैं शोएब मलिक, इमाद वसीम, बेन कटिंग और इरफान खान। और दोस्तों बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं आमिर यामीन, मोहम्मद मूसा, तबरेज शमसी, अकीफ जावेद। इमाद बॉलिंग करेंगे और शोएब मलिक बॉलिंग करेंगे। अब देखो दोस्तों अगर इनके बॉलिंग की बात करें, अकीफ जावेद हाई चांस है अपने चार ओवर पूरे करेंगे बॉलिंग में, इमाद वसीम अपने चार ओवर पूरे करेंगे बॉलिंग में, तबरेज शमसी खेलेंगे तो तीन से चार ओवर की बॉलिंग करेंगे ही करेंगे। यानी दोस्तों बारह ओवर तो ये तीन प्लेयर पूरे कर देंगे इनकी तरफ से।
बचे हुए आठ ओवर के अंदर एक दो ओवर की बॉलिंग शोएब मलिक करेंगे, आमिर यामीन तीन ओवर की बॉलिंग मिनिमम कर सकते हैं, दो तो पावर प्ले में ही करने आएंगे। उसके बाद दोस्तों लास्ट मैच के अंदर मोहम्मद मूसा को इन्होंने खिलवाया तो था, लेकिन इस प्लेयर ने बॉलिंग ही नहीं की थी। ये देखने वाली बात होगी कि इस मैच में प्लेयर बॉलिंग करेगा नहीं करेगा, लेकिन शायद इस मैच में तो ये प्लेयर बॉलिंग करेगा, यानी एक दो ओवर की बॉलिंग ये भी कर सकता है। अगर दोस्तों हम बात करें तो बैन कटिंग पिछले कुछ टाइम से बॉलिंग नहीं कर रहे हैं। और दोस्तों अगर इनकी बैटिंग की बात करें तो मैथ्यू वेड काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, शोएब मलिक काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, इमाद वसीम भी काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, यानी ये तीन प्लेयर तो काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। तैयब ताहिर ने सिर्फ लास्ट वाला मैच खेला था जिसके अंदर काफ़ी अच्छे रन बनाए थे। उसके बाद दोस्तों शर्जील खान अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग का एक डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए रह सकता है क्योंकि सिलेक्शन कम रहेगा। उसके बाद दोस्तों अगर शर्जील खान ना खेले उस केस में हो सकता है इरफान खान को ओपनिंग करने भेज दिया जाए, ये भी एक पावरफुल हिटर है, या फिर दोस्तों तैयब ताहिर को ओपनिंग करने भेज दिया जाए, या कोई और प्लेयर ओपनिंग करने आएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं कि अकीब जावेद काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, शमसी ने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छी विकेट निकाले थे, तो ये दो प्लेयर भी सेफ निकल के आ रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें थोड़ा डिफरेंशियल प्लेयर ग्रैंड लीग के लिए तो मोहम्मद मूसा ने लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की थी, तो ये प्लेयर थोड़ा ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएटर रह सकता है। अगर दो ओवर की बॉलिंग करता है और एक विकेट भी निकालता है तो फिर भी आपके लिए तीस पैंतीस पॉइंट एक्स्ट्रा दे सकता है दूसरों से, तो आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो आप इस पे ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों हेड टू हेड में शोएब मलिक अच्छा रिकॉर्ड कैरी करते हैं, इमाद वसीम भी अच्छा रिकॉर्ड कैरी करते हैं, तो ये दोनों प्लेयर जो हेड टू हेड के हैं इनके पेशावर की टीम के, इनके खिलाफ अच्छे परफॉर्मेंस देते हैं, तो ये आपके लिए थोड़े सेफ रह सकते हैं। बाकी दोस्तों कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब दोस्तों हम कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन हम करते हैं सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर में दोस्तों हमारे पास पेशावर की तरफ से मोहम्मद हैरिस ओपनिंग करते हैं। अब तक पांच मैच खेले जिनमें 10, 40, 18, 40, 0 रन बनाए हैं। उसके बाद मैथ्यू वेड ओपनिंग करते हैं, 23, 18, 15, 36, 20, 46 रन बनाए लास्ट के पाँच छः मैचों के अंदर। अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो वेड भी सेफ है, हैरिस भी सेफ है स्मॉल लीग के लिए। रीजन तो बहुत सिंपल है, दोनों ओपनिंग करने आएंगे और दोनों विकेट कीपिंग भी करेंगे, तो एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हो। स्मॉल लीग में तो आपको एक या दो बंदों को ही हराना ना, तो उसके अंदर तो आपको दोनों को लेके चलना पड़ेगा। अब ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो यहाँ पे क्या है कि ज़्यादातर लोग वेड पे ट्रस्ट करेंगे, रिस्क लो तो वेड को उड़ा के हैरिस पे ले लो। अगर आपको लगे कि वेड परफॉर्म करेगा तो हैरिस को उड़ा के वेड ले लो, कुछ टीमों में दोनों को ले लो। सिंपल लॉजिक है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है ही नहीं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन में पेशावर की तरफ से बाबर आजम ओपनिंग कर लेते हैं। अब तक पांच मैचों में 68, 9, 19, 75 और 7 रन बनाए हैं। टॉम कोलर कार्डमोर तीन या चार नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं। अब तक पांच मैचों में बानवे, तीन, नौ, एक और पचपन रन बनाए हैं। सेम आयुब तीन नंबर पे बैटिंग करने आते हैं। लास्ट मैच में इस प्लेयर ने इक्यावन रनों की पारी खेली थी, उससे पहले एक तिरपन रनों की पारी भी खेल चुका है। ओवेल ने लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, बीस रन बनाए थे। भानुका राजपक्षा ने लास्ट मैच में चौबीस रन बनाए थे और रदरफोर्ड को खेलने का मौका नहीं मिला।
वहीं दोस्तों कराची की तरफ से जेम्स विंस ये मैच शायद नहीं खेलेंगे, शर्जील खान खेलेंगे तो ओपनिंग करने आ सकते हैं। एक मैच में चौंतीस रन बनाए थे, पेशावर के ही खिलाफ बनाए थे, उसके बाद कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे। इरफान खान की कुछ पिछले कुछ मैचों से बैटिंग नहीं आई थी। शोएब मलिक चार या पाँच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं। लास्ट मैच में तीन विकेट लिए थे इस प्लेयर ने, उससे पहले वाले मैच में एक विकेट और कभी कभार रन भी अच्छे बना सकते हैं। और इस टीम के खिलाफ तो जो पहला मैच खेला था उसके अंदर फिफ्टी भी लगाई थी शोएब मलिक ने। हैदर अली लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, तैयब ताहिर खेले थे, तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, पैंसठ रन बनाए थे। सेफ ऑप्शन की बात करें, फर्स्ट चॉइस है बाबर आजम, सेकंड चॉइस है टॉम कोलर कार्डमोर, दो तो ये सेफ हो गए इनकी तरफ से। इनकी तरफ से बात करें तो शोएब मलिक सेफ है, यानी Shoaib Malik, Tom Kohler Cadmore, Babar Azam, तीन तो हो गए आपके लिए स्मॉल लीग के लिए सेफ। उसके बाद अगर आपको चौथा बैट्समैन चूज करना है तो आप तैयब ताहिर के साथ जा सकते हो, आप सेम आयूब के साथ जा सकते हो, आप पोवेल के साथ जा सकते हो, ये आपकी चॉइस रहने वाली है। ग्रैंड लीग की अगर हम बात करें, देखो दोस्तों ग्रैंड लीग के अंदर इरफान खान एक क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है अगर ये प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा प्रमोट किया जाता है, या फिर शर्जील खान ग्रैंड लीग का एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है, यहाँ से भानुका राजपक्षा ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। क्योंकि दोस्तों ये जो प्लेयर है ये अभी तक इतनी अच्छी फॉर्म में चल रहे नहीं रहे हैं और बैटिंग करने का इतना अच्छा मौका मिला नहीं है, तो ये प्लेयर थोड़ा डिफरेंस क्रिएटर तो रह सकते हैं अगर बैटिंग आती है तो। लेकिन बैटिंग कब आएगी, जैसे अगर हम भानुका राजपक्षा का एग्जाम्पल लें तो भानुका राजपक्षा की बैटिंग कब आएगी, जब यहाँ पे पेशावर का टॉप ऑर्डर के जो दो या तीन बैट्समैन फ्लॉप हो तब भानुका राजपक्षे की जल्दी बैटिंग आएगी। तो ये लॉजिक लगाओ तो भानुका राजपक्षे को लो, फिर Babar, Tom Kohler Cadmore, Saim Ayub और मोहम्मद हैरिस, इन चार में से कम से कम एक या दो को तो उड़ाना पड़ेगा ना, तभी इसकी बैटिंग आएगी। इवन रोवमैन पॉवेल के बाद ही बैटिंग करने आता है, ये चीज़ आप देख सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में। ऑलराउंडर पेशावर की तरफ से James Neesham right arm fast medium bowling कर लेते हैं, छह नंबर बैटिंग करने आते हैं। लास्ट मैच में बारह रन कोई विकेट नहीं, उससे पहले छह रन एक विकेट, उससे पहले अड़तीस रन एक विकेट, उससे पहले बारह रन जीरो विकेट, उससे पहले सोलह रन दो विकेट। दासुन सनाका स्टार्टिंग के एक दो मैच खेले थे, उसके बाद मैच नहीं खेले थे। अजमतुल्ला उमरज़ई को स्क्वाड में तो शामिल किया गया लेकिन अभी तक खेल नहीं रहे, क्या पता इंजर्ड है, क्या इशू है। अगर ये प्लेयर खेलता तो इंपॉर्टेंट है। दानिश अजीज को अभी तक खेलने का मौका नहीं मिला है, ए जमाल को अभी तक खेलने का मौका नहीं मिला है। उसके बाद लाहौर की तरफ से Imad Wasim left arm orthodox spinner, last match में चौदह रन दो विकेट, उससे पहले छियालीस रन जीरो विकेट, उससे पहले पैंतीस रन एक विकेट, उससे पहले तीन विकेट, काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। कासिम अकरम स्टार्टिंग के एक दो मैच खेले थे, उसके बाद कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे, तो उसी वजह से इस प्लेयर को ड्रॉप कर दिया गया था। आमिर यामीन खेल रहे हैं, अब आपको ये आमिर यामीन बॉलिंग सेक्शन में देखने को मिलेंगे। लास्ट के दो मैचों में विकेट नहीं मिले, स्टार्टिंग के दो मैचों में तीन और दो विकेट निकाले हैं। Ben Cutting right arm fast medium bowling कर लेते हैं, लेकिन पिछले कुछ मैचों से बॉलिंग भी नहीं कर रहे हैं और बैटिंग आ ही नहीं रही है। सेफ ऑप्शन की बात करें, फर्स्ट चॉइस जेम्स नीशम है, सेकंड चॉइस इमाद वसीम है, दो तो बिल्कुल सेफ आपके लिए अगर आप इन दोनों के साथ जा सकते हो। थोड़ा अगर रिस्क लो ग्रैंड लीग की एक आधी टीम के अंदर, तो अगर यहाँ पे अजमतुल्ला उमरज़ई खेले तो आप इसको ले सकते हो, या फिर दोस्तों दासुन सनाका खेले तो इसको ले सकते हो एक आधी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर, या आमिर यामीन को ले सकते हो, लेकिन आमिर यामीन अब आपको बॉलिंग सेक्शन में देखने को मिलेगी तो आप बैन कटिंग को ले सकते हो। लेकिन जेम्स नीशम और इमाद वसीम दोनों आपके लिए बिल्कुल सेफ है, स्मॉल लीग के लिए और इवन आपके लिए मैक्सिमम ग्रैंड लीग की टीमों के लिए भी। और हाँ दोस्तों, लास्ट मैच साद मसूद भी खेले थे पेशावर की तरफ से, जो कि ऑफ ब्रेक स्पिनर है, लेकिन कोई खास कमाल नहीं कर पाए थे। तो इस मैच में अगर खेलेंगे तो दो तीन ओवर की बॉलिंग करने आ सकते हैं, थोड़ा डिफरेंस क्रिएट रह सकते हैं, बाकी परफॉर्मेंस देंगे नहीं देंगे कोई गारंटी है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में दोस्तों हमारे पास पेशावर की तरफ से Wahab Riaz right arm fast medium bowling कर लेते हैं। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट, उससे पहले लगातार तीन मैच में विकेट लेस रहे थे, फिर दो विकेट, और ये दो दो विकेट लिए थे पहले मैच में, ये कराची के खिलाफ ही लिए। Usman Qadir right arm leg break bowling कर लेते हैं, पहले दो मैच नहीं खेले थे, उसके बाद दो विकेट एक विकेट, फिर लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। Arshad Iqbal right arm fast medium bowling कर लेते हैं, पहले दो मैच नहीं खेले थे, उसके बाद दो विकेट एक विकेट और लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Salman Arshad right arm fast medium bowling कर लेते हैं, पहले मैच में एक विकेट लिया था कराची के खिलाफ, उसके बाद दूसरे मैच में दो विकेट, उसके बाद खेले नहीं थे, उसके बाद जीरो विकेट। एस मुकीम को एक मैच खिलवाया गया था, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए थे। वहीं दोस्तों कराची की तरफ से मोहम्मद आमिर लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, एंड्रू टाई भी लास्ट के कुछ मैच नहीं खेल रहे हैं, इमरान ताहिर भी लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, तबरेज शमसी खेले थे लास्ट वाला मैच, तीन विकेट लिए थे, मूसा खान लास्ट वाला मैच खेले थे लेकिन बॉलिंग ही नहीं करवाई गई थी। उसके बाद दोस्तों अकीफ जावेद ने लास्ट के पांच मैच खेले जिनमें दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट और दो विकेट, और मोहम्मद उमेर को एक मैच में खेलने का मौका मिला जिसमें एक विकेट लिया था। अब सेफ ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट चॉइस है अकीफ जावेद, सेकंड चॉइस है टी शमसी, थर्ड चॉइस है वहाब रियाज और फोर्थ चॉइस आप उस्मान कादिर के साथ जा सकते हो अगर ये प्लेयर खेले। अगर ये ना खेले उस केस में आप अरशद इकबाल को अपनी टीम में ले सकते हो या सलमान इरशाद को अपनी टीम में ले सकते हो। ग्रैंड लीग की अगर हम बात करें, देखो दोस्तों उस्मान कादिर खेलेगा तो सिलेक्शन कम रहेगा, ऑब्वियसली ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। उसका दोस्तों मूसा खान ने लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन इस मैच में अगर एक दो ओवर की बॉलिंग करता है तो ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएट रह सकता है। और अगर दोस्तों इमरान ताहिर खेलता है ना तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट रह सकता है ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से। और मोहम्मद आमिर अगर खेलेगा तो आपको पता है काफ़ी अच्छा बॉलर है ये, तो इसके बारे में कुछ कहने की कुछ जरूरत ही नहीं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपके लिए दो डेमो टीम बनाई है। सबसे पहली वाली जो डेमो टीम है ये सेफ, बिल्कुल ही सेफ टीम है। विकेट कीपर में लिया है मैथ्यू वेड और मोहम्मद हैरिस को। बैटिंग में लिया है शोएब मलिक, बाबर आजम और टॉम कोलर कार्डमोर को। ऑलराउंडर में लिया जेम्स निसम और इमाद वसीम को। बॉलिंग में लिया वहाब रियाज, टी शमसी और अकीफ जावेद को। अब देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे दस प्लेयर चूज किया, अब जो ग्यारहवां प्लेयर होगा वो मैं पिच के बेसिस पे डिसाइड करूंगा। अगर बैटिंग ओरिएंटेड पिच हुई तो शायद मैं यहाँ पे तैयब ताहिर और शर्जील खान में से किसी को मौका दे दूं या रोवमैन पॉवेल को भी मौका दे सकता हूँ, या फिर दोस्तों अगर आप चाहो तो आप उस्मान कादिर को मौका दे सकते हो, सलमान इरशाद या अरशद इकबाल को मौका दे सकते हो। एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पे अकीफ जावेद और टी शमसी मैंने लिए, एक इमाद वसीम लिया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप आमिर यामीन को भी मौका दे सकते हो। सेफ कैप्टन की बात करें, इमाद वसीम सेफ कैप्टन है। वाइस कैप्टन की बात करें, बाबर आजम अच्छा ऑप्शन वाइस कैप्टन का, शोएब मलिक अच्छा ऑप्शन है, जेम्स निसम अच्छा ऑप्शन है। स्मॉल लीग के लिए ग्रैंड लीग में जाओ तो टॉम कोलर कार्डमोर के ऊपर रिस्क ले सकते हो एक आधी टीम के अंदर, या अकीफ जावेद के ऊपर रिस्क ले सकते हो। अगर डेथ में बॉलिंग करने आएगा तो दो तीन विकेट निकाल के लेके जा सकते हो। अब दोस्तों मैंने एक टीम बनाई है risky team for grand league, जिसके अंदर मैंने विकेट कीपर में ले लिया मोहम्मद हैरिस को, बैटिंग में लिया शोएब मलिक, बाबर आजम, टॉम कोलर कार्डमोर को। ऑलराउंडर मिलिया जेम्स निसम और इमाद वसीम को। बॉलिंग मिलिया टी शमसी, सलमान इरशाद और अकीफ जावेद को। दो प्लेयर और चूज करने हैं, वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आप शर्जील खान को मौका दो या तैयब ताहिर को मौका दो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप बैन कटिंग को मौका दो, रिस्की पी के बैन कटिंग थोड़ा। अगर हम बॉलिंग की बात करें तो आप सलमान इरशाद के साथ साथ वहाब रियाज को मौका दे सकते हो, अरशद इकबाल को मौका दे सकते हो, तो ये कुछ चेंजेस कर सकते हो। सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो इमाद वसीम, जेम्स निसम, बाबर आजम, शोएब मलिक, ये चार तो है सेफ कैटेगरी में। रिस्की बनाओ एक आधी टीम में तो फिर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, शमसी रिस्की है, टॉम कोलर कार्डमोर रिस्की है, मोहम्मद हैरिस रिस्की है, लेकिन अगर ये प्लेयर तीस पैंतीस बॉल भी खेल गया ना तो आपके लिए साठ रन बना के दे सकता है, इतना पोटेंशियल है। लेकिन है तो रिस्की, हिट एंड मिस आते ही मारने की कोशिश करेगा। बाकी दोस्तों ये सेफ टीम है, अगर आप स्मॉल लीग के लिए जाना चाहो। फिर भी दोस्तों कोई और चेंज होगा तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Peshawar Zalmi versus Karachi Kings के बीच होने वाले पाकिस्तान सुपर लीग के मैच की Dream11 team prediction, pitch report और Playing XI. मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।